करपूर गवरं करुडावतारं संसार शारं भुजगेंद्रहारं सदा बशंतम हिर्द्यार विंदे भवंभवाने सईतम नमामे नमस्कार मैं हूँ जोच्छाचार डॉक्टर विंद्र पाठी आप देख रहे हैं भागी गुरु कारक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की स्थिति क्या है सुर्योदे कब होगा सुर्यास्त कब होगा चंद्रोदे कब होगा चंद्रास्त कब होगा राहुकाल कब है दिशासुल कब है चंद्रमा किस राशी पर रहेगा कौन सा करण है कौन सा तिथी है कौन सा योग है राहुकाल कब है दिशासुल कब है इस सारी बात हम आपको बताएंगे आज का महामंत्र क्या है? महामंत्र का जब कैसे करेंगे? और जब करने से आपको क्या लाप मिलेगा? इसके बाद 12 राज़ों की भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि आज 12 राज़ों की क्या इस्ति है कौन बिदेश जाएगा किसको बिदेश से धनलाब मिलेगा कौन भारती परसास्टिक से ओमे जाएगा कौन खेल के शित्र में जाएगा कौन कहानी लिखेगा कौन फिल्म बनाएगा किसको प्रापर्टी से लाब मिलेगा किसको सेर ट्रेडिंग से धनलाब मिलेगा सारी बात आपको बताएंगे आपको सौधानी क्या विरत नहीं है उपाय क्या करना है किस अंक के प्रयोग करने से आपको अपार सा फलता मिलेगी ये सारी बात बताऊंगा गुरू के नुष्खे भी बताऊंगा आज जिनका जन्मदीन है उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्सकों के प्रस्टों का उत्तर भी दूँगा आप देखते रहे ये भागी गुरू कारिक्रम अब आईए हम बात करते हैं आज के महामंतर की आज का महामंतर है ओम घ्रेडी सूरिय आयनमा यह जो महामंतर है दिवापती भगवान सूरिय का है अगर आपकी कुली में सूरिय अच्छा है तो व्यक्ति को यश्पत परतिष्ठा प्राप्त होती है नेत्रत तो करने की छमता होती है व्यक्ति स्वास्त राता है प्रसंद राता है और चतुर्दिक उसका भी कास होता है और सूर्य अगर कमजोर हो तो उसको तमाम तरकी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो आप इस महामंदर का जब करें एक माला तीन माला लाल रंग का वस्त धालन करें और लाल चंदन के माला से करते हैं ता आपके लिए फाइदें बंद रहेगा